नमस्कार, Capital TV का खास शो सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आज सवाल कांग्रेस से कि आखिर कांग्रेस को हो क्या गया है? क्या कहीं कांग्रेस अपने अंतिम पड़ाव में तो नहीं पहुंच रही? कहीं कांग्रेस का the end तो नहीं होने वाला? दरअसल ये सवाल इसलिए क्योंकि कांग्रेस नेताओं की ऐसी ऐसी हरकतें, ऐसी ऐसी बयानबाजियां सामने आ रही है कि लगता है कांग्रेस अपना आपा खो रही है और अपने लिए ही गड्ढे खोद रही है और बहुत जल्द कांग्रेस का विनाश निश्चित है। एक तरफ Rahul Gandhi लंदन जाकर भारत की बुराई करते हैं, भारत की तुलना पाकिस्तान से करते हैं, कहते हैं भारत की स्थिति ठीक नहीं है जिसकी जिम्मेदार bjp है, तो वहीं दूसरी तरफ लोकसभा में कांग्रेस के नेता adhir ranjan chawdhury Rajiv Gandhi की पुण्यतिथि पर ट्वीट कर सिखों के जख्म को कुरेदने का काम करते हैं। आज सवाल कांग्रेस की बिगड़ती छवि पर ही करेंगे। बातचीत के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
ये कांग्रेस को आखिरकार हो क्या गया है? एक तरफ लंदन में जाकर Rahul Gandhi भारत की बुराई करते हैं तो दूसरी तरफ adhir ranjan chawdhury का इस तरह का ट्वीट।
दोनों स्थितियां अब देखिए, कांग्रेस अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रही है और Rahul Gandhi अब फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं। उनको मोदी फोबिया भी है, यानी कि उनको सपने में भी ना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी याद आते हैं, भारतीय जनता पार्टी याद आती है, क्योंकि Rahul Gandhi को पिछले आठ साल से इंतजार था कि कहीं उनकी बातें सुनी जाए, उनको भी कुछ पहचान मिल सके। लेकिन धीरे-धीरे 2014 से पहले थोड़े समय के लिए उन्हें मौका मिल सकता था, वो मौका उन्हें खो दिया और उसके बाद इंतजार में ही अभी तक लगे हुए हैं। वो फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं और अपने फ्रस्ट्रेशन में कहीं भी कुछ भी उलूल जुलूल बोलते हैं। उनको ये समझ में ही नहीं आता कि राजनीति करने के लिए विरोध किसका किया जाना चाहिए, समर्थन किसका किया जाना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी लगातार विपक्ष में रही है, लेकिन विपक्ष में रहते हुए भी भाजपा के नेताओं को पता होता था कि कांग्रेस का विरोध करना है या भारत का विरोध करना है। अब Rahul Gandhi को ये समझ में नहीं आता कि भारतीय जनता पार्टी का विरोध करने के चक्कर में वो बार-बार भारत का ही विरोध क्यों कर देते हैं। आज जो उन्होंने किया, जो सामने आया लंदन में Cambridge University में, उन्होंने जो जो बातें कही है वो फिर से अगर दोबारा सुन लें और वो बात उनको एक्सप्लेन करके कोई बता दे तो हो सकता है कि Rahul Gandhi सदमे में चले जाएं।
जो स्थितियां उत्पन्न हो गई है। Rahul Gandhi ने क्या कहा, पूरे देश में किरोसिन छिड़का हुआ है और सिर्फ एक इंतजार है चिंगारी की, भभकने की, उसके बाद भभक जाएगा, जल जाएगा देश। ये कोई दुश्मन ही बोल सकता है देश का, इनको तो देशद्रोही करार दे दिया जाना चाहिए, क्योंकि ये देश के दुश्मनों को एक संकेत दे रहे हैं कि भारत में स्थिति ऐसी है जिसके खिलाफ आप लोग कॉन्स्पिरेसी करो और देश में अराजकता के माहौल तैयार है, अराजकता की स्थिति बन जाएगी। और यही Rahul Gandhi जैसे लोग और कांग्रेस के लोगों ने ही पिछले दो तीन सालों में ये स्थितियां पैदा करवाई है। ऐसे ऐसे बयान देकर यही Rahul Gandhi के और कांग्रेस के नेताओं के बयानों का इस्तेमाल कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान करता रहा है। यूएन में भी जब पाकिस्तान ने कश्मीर पर सबूत देना शुरू किया तो वो कांग्रेस का सबूत दे रहा है। ये देखो, वहां की ही एक पार्टी जो विपक्षी पार्टी है वो बता रही है कि कश्मीर में मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है, कश्मीरी मुसलमानों को दबाया जा रहा है। और ये सबूत कौन दे रहा है? कांग्रेस की पार्टी के नेता, कांग्रेस के नेता ही दे, दे रहे हैं पाकिस्तान को सबूत। अब कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi भी वही सबूत दे रहे हैं, पाकिस्तान को, चीन को बता रहे हैं कि देश में ऐसी स्थिति पैदा हो गई है, आप लोग आओ और यहां पर षड्यंत्र करो, पीएफआई को फंडिंग करो, देश विरोधी ताकतों को यहां झोंक दो। ये Rahul Gandhi का इशारा है। इसीलिए ऐसे नेताओं पर तुरंत ही राष्ट्रद्रोह, देशद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए।
जी बिल्कुल।
अगर इनको समझ में नहीं आता है तो ये समझ लेना चाहिए कि लौट के इन्हें इसी देश में आना है।
जी बिल्कुल, ऐसे ऐसे बयान है कि पूरे देश भर में लोगों के अंदर गुस्सा है कि भारत की तुलना पाकिस्तान से करना, लद्दाख को यूएन जैसी स्थिति में बताना कि यूक्रेन जैसी हालत हो गई है, या दिल्ली वाली ही जो उन्होंने बयान दिया, ऐसे में इसको संयोग माना जाए या कोई प्रयोग माना जाए?
ये संजोग है Rahul Gandhi के लिए और प्रयोग इसका भारतीय जनता पार्टी की तरफ से होगी, क्योंकि Rahul Gandhi ने जो दिल्ली वाली भी बात कही, कांग्रेस की बात कही है, वो देश की बात उसमें से हटा दीजिए। Rahul Gandhi ने जो बताया वो सपने में उन्हें लगा होगा कि भारतीय जनता पार्टी ने पूरे कांग्रेस पर किरोसिन तेल छिड़क दिया है और एक एक जगह से जला रहा है।
जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी ने नॉर्थ ईस्ट से कांग्रेस को सफाया कर दिया, उत्तर प्रदेश से कांग्रेस का सफाया हो गया, बिहार में कांग्रेस का लगभग सफाया हो गया, पश्चिम बंगाल से सफाया हो गया। कांग्रेस की स्थिति ऐसी हो गई है जो सारी क्षेत्रीय पार्टियां भी अब कांग्रेस से बड़ी पार्टी होने का दावा कर रही है। पंजाब जीतने के बाद अरविंद केजरीवाल की पार्टी के नेता बोलने लगे कि कांग्रेस हमसे छोटी पार्टी है, उसका भी दो स्टेट में सरकार, हमारा भी दो स्टेट में सरकार, तो हम कांग्रेस से कम कैसे हो सकते हैं। उसी तरह से अलग-अलग पार्टी के नेता जो है, ममता बनर्जी कभी Rahul Gandhi को मानती नहीं है, वो स्पष्ट तरीके से रिजेक्ट कर चुकी है कि Rahul Gandhi कांग्रेस के कोई ऐसे नेता हैं जिसका नेतृत्व में उनको काम करना चाहिए।
जी, जी।
शरद पवार ने बार-बार कह चुके हैं कि कांग्रेस के नेतृत्व करने के लायक या नेतृत्व क्षमता है ही नहीं Rahul Gandhi के पास। तो Rahul Gandhi तो एक तरह से कहा जाए तो कांग्रेस के लिए पनौती हैं।
जी।
जब तक वो रहेंगे कांग्रेस नीचे ही गिरता रहेगा। और इस बीच जो लंदन में उन्होंने बोला है उससे कम से कम कांग्रेस का जो भी अभी आधार है उसमें से आप समझ लो कि 10% नीचे आ जाएगा।
हम्म। जी।
और दूसरी तरफ जो आपने अभी बताया adhir ranjan chawdhury का क्या स्थिति हो गई, क्या ट्वीट किया उन्होंने।
जी। जी, जी। जी।
उन्होंने जो ट्वीट किया वो कांग्रेस के आधार को एक स्टेट से तो गायब ही कर दिया। जो स्थितियां थी, adhir ranjan chawdhury ने जो ट्वीट किया है वो एक तरह से दो अर्थों में समझा जा सकता है। पहले adhir ranjan chawdhury ने जो ट्वीट किया वो कांग्रेस के फ्रस्ट्रेशन को दिखा सकता है, और दूसरे स्तर पर adhir ranjan chawdhury का ट्वीट कांग्रेस की उस मानसिकता को दिखा सकता है कि जो अभी के समय में वो उस समय के अनुसार अभी भी चल रहा है, उसकी मानसिकता जहर घोलने वाली ही है। पूरी स्थितियां लगभग इस बात के लिए संकेत दे रही है।
तो अब तो कांग्रेस को तो चारों तरफ से गालियां पड़ रही है, एक स्टेट भी नहीं बचा है पंजाब में। जिस तरह से अब लोगों के अंदर adhir ranjan chawdhury के ट्वीट को लेकर गुस्सा है, कांग्रेस को अब क्या करना चाहिए?
कांग्रेस को भंग कर देना चाहिए।
जी।
जिस तरह से 1947 के बाद महात्मा गांधी ने कहा था आज़ादी के बाद कि ये कांग्रेस पार्टी नहीं होनी चाहिए, तुम लोग अपनी पार्टी बना लो।
जी। जी।
इसी तरह से अब कांग्रेस को खत्म कर देना चाहिए। इन लोगों को चाहिए कि अपना अपना बोरिया बिस्तर लेके अलग अलग जगह पर जिनको भी लगता है कि कांग्रेस रहे या न रहे, आगे उनका राजनीतिक करियर है, उन लोगों को अब कांग्रेस छोड़कर बाहर निकल जाना चाहिए, अपनी अपनी पार्टी बनानी चाहिए और अलग तरीके से राजनीति करनी चाहिए।
जी, आधे से ज्यादा नेता तो कांग्रेस छोड़ते हुए ही नजर आ रहे हैं, एक एक के बाद एक एक के बाद एक का इस्तीफा सामने आ रहा है।
क्योंकि जिनको भी लग रहा है कि हमें भविष्य में राजनीति करनी है वो कांग्रेस छोड़ के जा रहे हैं।
जी। जी।
जिन्हें लग रहा है कि यहाँ से अब पेंशन लेके ही जाएंगे, झोला उठा के, कांग्रेस के साथ हमें भी बर्बाद ही होना है, क्योंकि बाहर में कोई उनका उनको पूछने वाला नहीं है, उनका कोई भविष्य नहीं है, तो वो अभी कांग्रेस में अटके हुए हैं।
जी। जी।
जी ट्वेंटी थ्री के नेता भी बार-बार यही जिक्र कर रहे थे, सुधार की बात कर रहे थे, लेकिन इसके बावजूद भी वो लोग जो कांग्रेस के अलावा कहीं उनको कोई पूछने वाला नहीं है, वो वहीं पर चिपके रहेंगे।
जी।
जैसे कपिल सिब्बल कितना भी बोल लें, कोई दूसरी पार्टी उन्हें लेने के लिए भी तैयार नहीं रहेगी। राज्यसभा भेजने के लिए भले ही जो छोटी-छोटी पार्टियां हैं वो सहयोग कर देती है, इसीलिए कि वो पार्टियां और जिन पार्टियों के लिए वो काम करते हैं उनके नेताओं के ऊपर इतने मुकदमे होते हैं कि कपिल सिब्बल जैसा एक वकील चाहिए जो मुफ्त में उनकी पैरवी कर सके। लालू यादव को कपिल सिब्बल जैसा वकील चाहिए, अखिलेश यादव को कपिल सिब्बल जैसा वकील चाहिए। तो ये सारे जो नेता हैं इन लोगों को चाहिए क्षेत्रीय पार्टियों के नेताओं के, इसीलिए अभिषेक मनु सिंघवी को कांग्रेस में रहते हुए ममता बनर्जी को का सहारा मिल जाता है, कपिल सिब्बल को लालू यादव का सहारा मिल जाता है। तो ये सारे लोग हैं, वही लोग वहां पर बैठे रहेंगे और कोई कांग्रेस में रहने के लिए तैयार नहीं है। सिंधिया को देखिए, जितेंद्र प्रसाद को देखिए, अभी हार्दिक पटेल को देखिए, इधर जितने भी नेता हैं, पंजाब में सुनील जाखड़ को देखिए, जिनको लग रहा है कि आगे हम राजनीति कर सकते हैं वो कांग्रेस छोड़कर चले जाएंगे। और कांग्रेस अब धीरे-धीरे उस दौर में चली जाएगी कि कांग्रेस के जो नेता अभी Rahul Gandhi सांसदी का चुनाव हारे अमेठी से, अभी वायनाड में बचा हुआ है, धीरे-धीरे ऐसा हो सकता है कि ये पंचायत लेवल का भी चुनाव जीतने के लायक न रहे।
जी, अब तो Rahul Gandhi को मुझे लगता है कि बोरिया बिस्तर लेके फ्रांस ही शिफ्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि वो भारत की इतनी बुराई कर रहे हैं, भारत देश की स्थिति अगर अच्छी नहीं है तो वो फ्रांस चले जाएं।
बिल्कुल, इनको तो ऐसे भी यहाँ मन लगता नहीं है।
जी।
जितने भी बड़े काम कांग्रेस में अगर कुछ भी होता रहे तो उससे मतलब ज़्यादा है नहीं, सिर्फ और सिर्फ इसलिए मतलब है कि अभी भी थोड़ा सपना बाकी है, बचा हुआ है कि हो सकता है कि कभी मेरा भी मौका आए। लेकिन जो जयपुर के चिंतन शिविर में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक संकेत दिया कि अगले 25 साल के लिए भारतीय जनता पार्टी तैयारी करे और अगले 25 साल तक भाजपा को थकना नहीं है, रुकना नहीं है, इसके कार्यकर्ताओं को काम करते रहना है। और 25 साल बाद ऐसे भी Rahul Gandhi कैसे रहेंगे वो सोचने की बात है।
तब तक तो युवा नेता भी नहीं रहेंगे जिसका उन्हें गर्व है।
नेता ही नहीं रहेंगे, युवा तो बात की बात है, युवा तो अब भी नहीं है, लेकिन उस समय तक वो नेता भी नहीं रह पाएंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो वाकई ऐसी हरकतें कांग्रेस की तुच्छ मानसिकता को ही दर्शाती है। वैसे जिस कांग्रेस के सुप्रीमो को देश के खिलाफ विदेश में बोलने में शर्म नहीं आती, उस पार्टी के दूसरे नेता ने ऐसा खतरनाक ट्वीट किया है तो इसमें उसकी गलती नहीं है, बल्कि कांग्रेस के डीएनए में ही देश से गद्दारी करना शामिल है और यही वजह है कि कांग्रेस टूट के कगार पर आ चुकी है। आज के हमारे खास शो सबसे बड़ा सवाल में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।